जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ कि अच्छे होंगे, काफ़ी अच्छे से आपकी पढ़ाई चल रही होगी। दोस्तों, आप जितने भी यूपीएसआई वाले हमारे भाई बहन हैं, सभी के ना सवाल आ रहे थे कि भैया यूपीएसआई क्या कैंसिल होगा, फाइनल आंसर की आएगी या नहीं आएगी, रिजल्ट डिले होगा क्या, रनिंग करें या ना करें, समझ में नहीं आ रहा है भैया क्या करें। तो ये सारे सवाल आपके दिमाग में उठ रहे थे, तो मैं वन बाई वन सारे सवालों पर बात करने वाला हूँ। सबसे पहले जो ये धरना प्रदर्शन हुआ है, इसको लेके आप परेशान हैं, न्यूज़ में भी आई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। और वन बाई वन सारे पॉइंटों पे बात करने वाले हैं, चाहे पेपर कैंसिल होगा या नहीं होगा, फाइनल आंसर की आएगी या नहीं आएगी, उसके बाद रिजल्ट डिले होगा क्या, रनिंग करें या ना करें, अब क्या करें, समय कम है। तो इन सारी चीज़ों पे हम बात करने वाले हैं वन बाई वन। आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, फिर भी आपका कोई सवाल रहता है तो उस पर हम कमेंट करके आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो खबर है हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में, मतलब हिंदुस्तान के जो न्यूज़ है उसमें ये आई है। उसके बाद जो ये तीन जनवरी मतलब कल के डेट में ये खबर आई थी, तो बोला गया था कि 160 में से 140 कैसे कोई ठीक कर सकता है, यूपी पुलिस एसआई भर्ती परीक्षा के अभ्यर्थियों ने उठाया सवाल। तो आप सभी को पता है कि जब आंसर की जारी की जाती है तो आंसर की जारी करने के बाद होता क्या है कि मतलब कुछ लोगों के डेढ़ सौ प्लस क्वेश्चन सही हैं, तो जो एक पढ़ने वाला स्टूडेंट है, और आप सभी भी ये सोचिए कि जब डेढ़ सौ प्लस क्वेश्चन कोई करके आया तो वो कैसे हो सकता है, तो ये इम्पॉसिबल सी एक बात है। और जीके में 40 में से 40 थे, तो इसको लेके बहुत सारे भाई मतलब हाई कोर्ट भी चले गए हैं, कुछ लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, तो ये मतलब प्रयास जारी है। अब आप लोग इस चीज़ को लेके परेशान हैं, मेरे पास कमेंट करके बोलते हैं कि भैया भर्ती कैंसिल होगी या भर्ती कैंसिल नहीं होगी, ठीक है। चलो अब बात कर लेते हैं। सबसे पहले इस न्यूज़ में क्या है इसको पढ़ते हैं। न्यूज़ में आया है कि यूपी पुलिस दरोगा भर्ती परीक्षा 2021 में धांधली की सीबीआई जांच की मांग को लेकर रविवार को युवाओं ने बालसन चौराहे पर प्रदर्शन किया, ठीक है। युवा मंच के बैनर तले मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन प्रशासन को सौंपा। मांग की, क्या मांगे की, इनको बहुत अच्छी समझने वाली बात है कि यूपीएसआई 2021 ऑनलाइन परीक्षा में धांधली के समयबद्ध सीबीआई जांच हो, जांच की धांधली पुष्टि होने पर पुनः परीक्षा हो, भ्रष्टाचार में सम्मिलित लोगों के विरुद्ध कार्रवाई। इसका मतलब ये है कि इन्होंने मतलब मांग भी काफ़ी मतलब अच्छे तरीके से मांगे की हैं। इन्होंने कोई परीक्षा को कैंसिल कराने के लिए बिल्कुल भी प्रयास नहीं किया है। और इन्होंने बोला है कि भैया जो सीबीआई जांच होनी चाहिए, इसकी जांच होने के बाद अगर पुष्टि हो जाती है कि हाँ अच्छे लेवल पर धांधलेबाजी हुई है, तो तभी क्या हो, इसकी पुनः परीक्षा हो। भ्रष्टाचार में जो भी लोग मिले हुए हैं उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो। तो इनको लेके मांगे की और ज्ञापन भी सौंपा गया है प्रशासन को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे क्या लिखा हुआ है। युवा मंच अनिल सिंह ने कहा है कि हजारों अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने 160 में से 140 से अधिक प्रश्न हल किए हैं। प्रश्नों के स्तर को देखते हुए ऐसा मुमकिन नहीं है कि मंच संयोजक राजेश संचन ने कहा है कि ऐसी कोई मतलब एक 160 में से 140 मुमकिन नहीं है, प्रश्नों के स्तर को देखते हुए उन्होंने बताया है। उसके बाद बोला जा रहा है कि मंच संयोजक राजेश संचान ने कहा है कि ऐसी कोई परीक्षा नहीं है, साढ़े चार सालों में नहीं हुई है जिसमें पेपर लीक, धांधली और परीक्षा संस्थाओं में मिलीभगत के गंभीर आरोप न लगे हों प्रदर्शन करने वाले युवाओं के। मतलब उन्होंने बताया कि सीधा सीधा सरकार को निशाने करते हुए बोला है कि जो पिछले साढ़े चार सालों में जो भर्ती हुई है, ऐसी कोई परीक्षा नहीं हुई है जिसमें मतलब लीक या धांधली या परीक्षा संस्थाओं की मिलीभगत से गंभीर आरोप न लगे हों, ठीक है। ये भी एक मतलब काफ़ी चिंताजनक विषय है। चलो उसके बाद इसी न्यूज़ में मतलब नीचे लिखा हुआ था कि ख़त्म होने वाला है यूपीएसआई भर्ती रिजल्ट का इंतजार। इसका मतलब ये है कि भर्ती बोर्ड जो है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं पदोन्नति बोर्ड जो है, उस पर अभी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है और ना ही पड़ेगा। आगे बात करेंगे क्या होने वाला है। बहुत जल्द एसआई भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी करने वाला है। यूपी पुलिस एसआई भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी होने पर मतलब इस वेबसाइट पर आप चेक कर, यूपी पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट है, भर्ती परीक्षा की आंसर की पहले जारी की जा चुकी है, इस पर आपत्तियां भी ली जा चुकी हैं, ठीक है। चलो अब नतीजों का इंतजार है पचानवे चौंतीस जो कि बारह नवंबर से दो दिसंबर तक आयोजित की गई थी। ये सारी चीज़ें आपने पढ़ ली हैं। लिखित परीक्षा में अभ्यर्थियों को पास शारीरिक दक्षता के लिए बुलाया जाएगा। तो ये तो रही भाई न्यूज़ की खबर। अब आप ऐसी न्यूज़ों को देख के ना, आप मेरे पास बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं, कुछ भाई की कॉल मैसेज भी आ रहे हैं कि भैया क्या पेपर कैंसिल होगा, हम रनिंग नहीं कर पा रहे हैं, दिमाग बहुत ख़राब है। कुछ हमारी बहनें बोल रही हैं कि हमारे 106 भी क्वेश्चन ठीक हैं और फिर भी हम रनिंग नहीं कर पा रहे हैं। तो मतलब बहुत सारे आपके दिमाग में सवाल उठ रहे हैं। अब वन बाई वन मैं आपके सवाल लेता हूँ। ये तो आपने न्यूज़ देख ली। सबसे पहला सवाल आपके दिमाग में उठ रहा है, पेपर कैंसिल होगा क्या? तो मैं आपको बता दूं भाई, पेपर कैंसिल नहीं होगा, ठीक है। पेपर कैंसिल नहीं होगा, आपको बिल्कुल भी नेगेटिव चीज़ें नहीं सोचनी है। आप सिर्फ अगर इस पे होगी तो भैया जांच होगी, जांच होने के बाद ही तब कुछ मतलब चांसेस हैं, पहले जांच होगी और जांच में बहुत अच्छे स्तर पर धांधलेबाजी पाई जाती है तो वो भैया हाई कोर्ट निर्णय लेगा, तभी ये पेपर कैंसिल हो सकता है। अभी बिल्कुल भी पेपर कैंसिल होने के कोई भी एक परसेंट भी चांस नहीं है। अभी आपका बहुत जल्द कभी भी रिजल्ट आ सकता है, तो आप अपने रिजल्ट के लिए तैयार रहें। तो पेपर कैंसिल क्या होगा, तो ये बिल्कुल भाई आपका सवाल का मैंने आंसर दे दिया है, बिल्कुल नहीं होगा। भर्ती बोर्ड बहुत ज़्यादा जल्दी में है, तो आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें और अपना रनिंग करते रहें। दूसरा क्वेश्चन आपके सवाल दिमाग में उठ रहा है कि भैया फाइनल आंसर की आएगी या नहीं आएगी, या फिर ऐसे ही रिजल्ट आ जाएगा। तो फाइनल आंसर की के लिए मैं बता देता हूँ, इसमें पहली पॉसिबिलिटी क्या है कि आपका रिजल्ट आए और रिजल्ट के साथ ही आपकी आंसर की आ जाए। दूसरा इसमें क्या है कि फाइनल आंसर की भी आ सकती है, लेकिन जो मुझे लग रहा है कि फाइनल आंसर की नहीं आएगी, क्योंकि भर्ती बोर्ड थोड़ा सा जल्दी में नज़र आ रहा है, तो साथ के साथ रिजल्ट देगा और रिजल्ट के साथ ही आपकी फाइनल आंसर की आ जाएगी, जैसा मतलब मेरा मानना है, ठीक है। बाकी आपको क्या लगता है, आप भी अपनी राय दे सकते हैं। तो भाई फाइनल आंसर की के बारे में ना सोचें कि भैया फाइनल आंसर की नहीं आई है अभी तो रिजल्ट कैसे आ जाएगा। कभी भी आपका रिजल्ट आ सकता है, चाहे कल आ जाए परसों आ जाए। मुझे जो उम्मीद है भाई पंद्रह जनवरी तक, पंद्रह जनवरी तक आपका रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। चलो रिजल्ट डिले होगा। अब कुछ लोग बोल रहे हैं कि ये जो धरना प्रदर्शन चल रहा है या फिर ये जो याचिका दायर की जा चुकी है, इनसे रिजल्ट डिले होगा। भैया अभी तक रिजल्ट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। जब कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी आएगी कि रिजल्ट डिले हो रहा है या कुछ भी, तो वीडियो बना के मैं आप तक वो इन्फॉर्मेशन पहुंचा दूंगा।
लेकिन अभी जब तक भैया हाई कोर्ट कुछ भर्ती पर रोक नहीं लगाएगा या कुछ नहीं करेगा, कुछ भी नहीं होगा, तब तक भर्ती कंप्लीट भी हो जाएगी। तो भर्ती बोर्ड क्या है भैया, बहुत ज़्यादा जल्दी में नज़र आ रहा है। भर्ती बोर्ड क्या चाहता है कि वो जल्द से जल्द इस भर्ती को कंप्लीट करे और कंप्लीट करने के बाद सरकार को ये क्रेडिट मिले कि हाँ उसने पचानवे चौंतीस दरोगा पद की भी भर्ती कराई है। क्योंकि आपको पता है कि पिछली बीती पाँच साल में यूपीएसआई की एक भी भर्ती कंप्लीट नहीं हुई है। जो 2016 में हुई थी वो भी ट्रेनिंग करके बेचारे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, वो भी अभी तक घर ही बैठे हैं, उनको भी ज्वाइनिंग नहीं मिल पाई है। तो इस को देखते हुए भाई सरकार अपनी छवि खराब नहीं करनी चाहिए बिल्कुल भी, और भर्ती बोर्ड भी किसी हद तक गुजर जाएगा, रिजल्ट देगा और जल्दी से जल्दी DVPST आपका कराएगा। क्योंकि आप सभी को पता है कि जो बीस हज़ार लोगों की जो तैयारियां करने के लिए उसने नोटिस भेजा है, जैसे ही ये तैयारियां पूरी हो जाएंगी भर्ती बोर्ड को जवाब मिल जाएगा कि हाँ हमारी तैयारियाँ पूरी हो चुकी हैं, जो भी टीम वगैरह गठित होनी है DVPST के लिए, तो भर्ती बोर्ड के पास रिजल्ट तैयार है, वो एकदम रिजल्ट जारी कर देगा, तो आपका रिजल्ट एकदम से आ जाएगा, ठीक है। तो रिजल्ट डिले होने के भी बिल्कुल भी चांसेस अभी तक नहीं नज़र आ रहे हैं। बाकी जो भी आगे पॉसिबिलिटी होगी, जो भी आगे मतलब इन्फॉर्मेशन होगी, तो वो मैं आप तक ज़रूर पहुंचाऊंगा। अभी तक मुझे यही लग रहा है कि रिजल्ट डिले बिल्कुल भी नहीं होगा, रिजल्ट कभी भी जारी किया जा सकता है एक दो दिन में। वैसे पंद्रह जनवरी तक जो भी होना होगा हो जाएगा, पंद्रह जनवरी तक आपका रिजल्ट वगैरह आ जाएगा, क्योंकि ऐसा सुनने में आ रहा है कि दस से पंद्रह जनवरी के बीच में क्या है, चुनावों की घोषणा होने वाली है कि किस डेट को चुनाव होगा। तो भाई इन्होंने अगर इनको रिजल्ट देना होगा तो ये दे देंगे। देखिए अब इसमें दो केस हैं, अगर रिजल्ट देना होगा तो पंद्रह जनवरी तक दे देंगे, तो ऐसा भी हो सकता है कि रिजल्ट आपका मतलब इलेक्शन के बाद आए, ऐसा भी हो सकता है एक परसेंट चांसेस ऐसे भी हैं कि आपका इलेक्शन के बाद आए, क्योंकि अगर रिजल्ट देंगे तो जो छात्र सड़कों पर उतरे हुए हैं तो वो सड़कों पर और ज़्यादा उतरेंगे, धरना प्रदर्शन करेंगे, जो भी धांधलेबाजी हुई है अगर इसकी जांच नहीं होती है तो सरकार क्या चाहेगी फिर इसको रिजल्ट को एक परसेंट ऐसा भी हो सकता है कि रिजल्ट रुक भी जाए। बाकी अभी चांसेस यही है कि आपका बहुत जल्द रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। चलो अब चौथा पॉइंट आपके दिमाग में जो उठ रहा है, बार बार कमेंट कर रहे हैं भैया रनिंग करें या ना करें, आप कमेंट करके पूछते हैं रनिंग करें या ना करें। अब मैं आपको बता दूं कि भैया जिसको भी लगता है, देखिए आपने बहुत सारी कट ऑफ देख ली होंगी, अब मुझसे ज़्यादा तो आपको ज्ञान हो गया होगा, ठीक है, क्योंकि मैं किसी की कट ऑफ की वीडियो नहीं देखता हूँ। तो आप एक बात बताइए कि जब आपने बहुत सारी कट ऑफ की वीडियो देख ली है, अब आपको क्या लगता है कि आपका नंबर आएगा या नहीं आएगा? अगर आपको लगता है कि आपका नंबर आएगा, आप अपने दिल पे हाथ रख के पूछिए कि हाँ मुझे लगता है मेरा नंबर आ सकता है, तो भैया रनिंग करें आप, ठीक है, रनिंग करें। अगर आपको ये लगता है कि भैया मेरा नंबर नहीं आएगा, तो भैया आप अपनी पढ़ाई करें, पढ़ाई करें मतलब अपनी स्टडी करें। अगर आपको ये लगता है कि मेरा आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, तो भैया अपनी रनिंग भी करते रहें, रनिंग के साथ साथ अपनी पढ़ाई भी जारी रखें, क्योंकि कुछ भी हो सकता है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन खेल खेलना बाकी है अभी, और किसी का भी नंबर आ सकता है, अभी किसी को कुछ नहीं पता है, सब मतलब हवा में तुक्का मार रहे हैं कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, क्योंकि इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाली जो भर्ती थी उसमें देखा गया था कि ऐसा हुआ था कि लोगों का मतलब जैसे ही रिजल्ट आया, रिजल्ट आने के एक दो दिन बाद ही मतलब फिजिकल करा दिए, फिजिकल वगैरह, तो वो लोग रनिंग में फेल हो गए थे। तो वो आज तक भी वो लोग परेशान है कि हाँ हम अगर रनिंग कर लेते तो आज हम नौकरी पर होते। तो ऐसा कहीं आपके साथ ना हो तो आप भी उस चीज़ के लिए तैयार रहें, रनिंग अपनी जारी रखें और रनिंग के साथ साथ अपनी पढ़ाई भी करते रहें, क्योंकि भाई हो सकता है कि आपका इसमें एस आई में ना आए, क्योंकि भाई नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पद हैं, नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पद हैं तो सिलेक्शन तो इन्हीं का होगा, सबका थोड़ी हो जाएगा। तो आप कहीं ना कहीं किसी और एग्ज़ाम की भी तैयारी करेंगे। तो आप मतलब अपनी रनिंग के साथ साथ अपनी पढ़ाई भी करते रहें और रनिंग करते रहें। और सभी से मेरा निवेदन है, और गर्ल्स तो स्पेशल सभी रनिंग करते रहें क्योंकि आपकी कट ऑफ बहुत कम रहने वाली है, ठीक है। चलो अब दूसरा सवाल आपके दिमाग में आ रहा है, भैया क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो आपको जो मैं बता रहा हूँ, अगर आपको लगता है कि मैं सही बता रहा हूँ तो आप कर सकते हैं, नहीं तो जो आपको उचित लगे वो कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या करना है आपको, सबसे पहले तो अपनी रनिंग करनी है, रनिंग करनी है नंबर वन बात। दूसरी क्या है, अपनी भैया स्टडी करनी है, रनिंग के साथ साथ रनिंग करनी है, स्टडी करनी है, बाकी दूसरा कोई काम नहीं करना है। अपना रनिंग करें, आपको लगता है कि मेरे मार्क्स कम है तो एक टाइम रनिंग करते रहें और अपनी पढ़ाई भी जारी रखें, क्योंकि भाई ये कड़वी सच्चाई है जो आपको माननी पड़ेगी। सिलेक्शन नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस का ही होगा, बाकी जो और लोग हैं, सात लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया है तो वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी और एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे। तो अभी आपके पास समय है अपना ग्रुप डी, एनटीपीसी वगैरह, लेखपाल, यूपी पुलिस, जिस भी आप एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, सीजीएल, सीपीओ, सीएचएसएल वगैरह, तो आप उसकी तैयारी में लग जाएँ, क्योंकि बाद में भी आपको लगना है और आज भी लग जाएंगे तो आपका अगर नंबर आ जाएगा तो भाई अच्छी बात है, नहीं आएगा तो फिर भी आप तैयारी में रहेंगे तो आप किसी और एग्ज़ाम में सिलेक्शन ले लेंगे, ठीक है। ये तो है नहीं कि आप, अगर आपका एसआई में नहीं हुआ तो आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को ही छोड़ के चले जाएंगे, तो ये तो बिल्कुल भाई सीधी सी गलत बात हो गई है, ठीक है। तो मेरे अनुसार भाई रनिंग करते रहें, अपनी पढ़ाई करते रहें, और आपको क्या लगता है अपनी भी राय आप ज़रूर दें। तो वीडियो देखने के लिए भाई लास्ट तक बहुत बहुत धन्यवाद। अगर फिर भी आपके दिमाग में कोई सवाल चल रहा है और पूछना चाहते हैं, ठीक है, मैंने मेरा चैनल बनाने का उद्देश्य या मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य यही है कि मैं आपके साथ मतलब बातें कर पाऊँ। आपके जो भी सवाल आते हैं मैं सभी का देखिए रिप्लाई करता हूँ। अगर फिर भी कोई सवाल है तो आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, ठीक है। अब आपसे मुलाकात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, धन्यवाद।